नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का क्रिक इंफॉर्मर में तो भारती टीम का अश्टेलिया खिलाब चार मैचों की बॉर्डर का वसकाट सीरीज सुरू होने वाली है आठ फेबरियोरी से जिसके पहले दो मैचों के लिए टेस्ट टीम का एलान हो गया है तो उस टेस् से इसान किसन का इंकलूजन और सुर्ग कुमार यादो का इनकलूजन अगर हम बात करें इसान किसन का इनकलूजन तो वह एक जस्टिफिकेशन जरूर देता है कि वो लाइक टू-like रिप्लेसमेंट है रिसपण्त के और अगर मिडिल ओबर्स में भारती टीम दबावामें तो वहाँ पे वो counter punch कर सकते हैं लेकिन अगर हम बात करें सुर्ख कुमार यादो का inclusion तो उनका inclusion भारती टीम के रड़ी रड़ी के star, domestic season के star है domestic performer सर्फराज खान की जगा हुआ है सर्फराज खान ने इस संस्करण और पिछले संस्करण को लेकर असी के ओसस से रड़ी ट्रॉफी में रन बनाये हैं और उनका inclusion बंगला देश दोरे से ही बनता था लेकिन बंगला देश दोरे पर भी उनको exclude किया गया फिर उनको अस्चिलिया दोरे पर भी नहीं चुना गया और हमने अपने पिछले वीडियो में देखा है क्यों सुर्कुमार यादो को तबज्जो दिया गया सर्फराज खान के उपर जैसे कई facts थे जैसे उनको sweep start खेलना, counter punch करना और spin को वो अच्छे से well proven player है international का दबाव जहलना जानते हैं और spin को अच्छे से खेल सकते हैं यह सब कुछ factors थे जिस पे सुर्कुमार यादों को तबज्जो दिया गया है पहले दो test matchों के लिए लेकिन सर्फराज खान का selection इस test squad में बनता था क्योंकि उन्होंने रर्जी ट्रॉफी में जवर्दस्त प्रदर्शन किया है बहितरीन average रखा है और अपने इस report में हम देखेंगे क्या कुछ media कर्मियों से बोलते नजर आये सर्फराज खान किस हिसाब से अपना दर्द सेयर किया और ये भी देखा जाएगा कि कैसे भारती टीम के सेलेक्टरों ने जब सर्फराज खान से दो दो बार दगाबाजी कर दी तो उसके बाद कैसे आसवासन देते नजर आये भारती सेलेक्टर क्या कुछ बोला उन्होंने सर्फराज खान से BCCI ने जब से न्यूजिलैंड के खिलाफ limited over series और अस्टेलिया खिलाफ पहले दो टेश मैचों के लिए team इंडिया का एलान किया तब से सर्फराज खान चर्चाओं में है सर्फराज खान लगतार घरिलू क्रिकेट में रन बना रहे हैं मगर उन्हें अंतराश्टी स्थर पर मौका नहीं मिल रहा है हाली में इस खिलाडी ने खुलासा किया कि चैनकरताओं ने उन्हें बंगलादेश दोरे पर मौका मिलने की बात कई थी मगर उन्हें इस दोरे पर senior team से नहीं बलकि भारत ये से खिलने का मौका मिला थी वहीं उन्होंने साथ ही यह भी बताया कि वह selection committee के chief चेतन सर्मा से भी मुलाकात की टाइमसाफ इंडिया से बात करते हुए सर्फराज ने कहा बैंगलोर में रडजी ट्राफी के final के दोरान जब मैंने सतक बनाया तो मैं चनकरताओं से मिला मुझे बताया गया कि आपको बंगलादेश में मौका मिलेगा उसके लिए तयार हैं हाली में मैं चेतन सर्मा सर से मिला जब हम मुंबई के होटल में चेक इन कर रहे थे उन्होंने मुझे निरास नो होने के लिए कहा और कहा कि मेरा समय आएगा अच्छी चीज़ें होने में समय लगता है आप बहुत करीब हैं आपको अपना मौका मिलेगा इसलिए जब मैंने एक महतपूर पारी खेली तो मुझे उमीदे थी सर्फराज खान ने आगे कहा जब टीम की घोसरा होई और मेरा नाम नहीं था तो मैं बहुत दुखी था इस दुनिया में मेरी जगा कोई भी दुखी होता क्योंकि मुझे चुने जाने की उमीद थी लेकिन ऐसा नहीं हुआ कल मैं पूरे दिन उदास था जब हम गुआ हाटी से दिल्ली की यातरा कर रहे थे मैं सोच रहा था कि यह क्या और क्यों हुआ मैं बहुत अकेला महसूस कर रहा था अगर हम सर्फराज खान के फर्स्ट क्लास केरियर पर एक नज़र डालें तो उन्होंने अभी तक 36 मुकाबलों में 80.47 की और विश्वसनी ओसात के साथ 3380 रन बनाए है सर्फराज का बल्ला पिछले कुछ सालों से रेड बॉल क्रिकेट में धमाल मचा रहा है 2019-20 सीजन में उन्होंने 114.66 की औसास से 928 वहीं 2021-22 के सीजन में 122.75 की जवरदस्त औसास से 982 रन बनाए तो आज के अपने इस रिपोर्ट में हमने देखा कि क्या कुछ चैन करता होने सरफराज खान से वादे किये लेकिन उन वादों पर खरे नहीं उतरे और बहुत निरास महसूस कर रहे हैं सरफराज खान इस वक्त सेलेक्शन न होने पर इंडिया टीम पर इंडिया टीम में लेकिन ये बात तो जरूर सच है कि अच्छी चीजे होने में समय लगती है और सरफराज खान को अपना होसला नहीं खोना चाहिए होसला बरकरार करके आगे के कुछ मैचों में परफॉर्म करना चाहिए क्योंकि जरूर उनका सेलेक्शन अब कुछी सीरीज बाद होना ता है या यू कहें अगर दो टेस्ट मैचों में सुरी कुमार आदो खिलाए गए मगर परफॉर्म नहीं कर पाए तो फिर क्या आगले दो टेस्ट मैचों में क्या पता सेलेक्टर्स उनको चुन ले तो उनको अपना होसला गिराना नहीं चाहिए अपने होसले को बरकरार रखकर परफॉर्मेंस देना जारी रखना चीए तो आज के अपने इस रिपोर्ट में बस इतना ही आप सभी लोग अपना कोबीट से ध्यान रखें सुरच्चित रहें, स्वास्त रहें जैहीं, जै भारत